त्योहारों का सीज़न शुरू हो गया है, तो उसके लिए आज मैं लेके आई हूँ एक ख़ास तरह की स्वीट की रेसिपी, मिठाई की रेसिपी। तो उसके लिए मैंने 1/4 कप ली है मलाई। मलाई हमारी ताज़ा होनी चाहिए, फ्रेश होनी चाहिए। तो उसमें मैं 2 चम्मच डाल रही हूँ कस्टर्ड पाउडर। आप कोई भी फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर ले सकते हो, मैंने लिया है वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर। अब हम मलाई में इस पाउडर को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमें इस पाउडर को मलाई में अच्छे से मिक्स कर लेना है, बिल्कुल भी लम्स वगैरह कुछ नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बना लेते हैं। आज ये मिठाई हम बहुत ही झटपट बनाने वाले हैं और सबको बहुत पसंद आएगी, क्योंकि त्योहारों का सीज़न आ रहा है। इस महीने में बहुत सारे त्यौहार हैं, तो घर पे बिल्कुल शुद्ध तरीके से क्यों ना मिठाई बनाएं हम। तो उसके लिए अब मैंने रखा है गैस पे एक पतीला और उसमें मैं डाल रही हूँ 1.5 कप चीनी। आप चीनी की मात्रा कम ज़्यादा भी कर सकते हो। और 1 कप मैंने डाला है पानी। अब हम गैस को ऑन करके,
हमें कोई चाशनी वाशनी नहीं बनानी है, हमको जब तक पकाना है जब तक चीनी पानी में अच्छी तरीके से घुल ना जाए। हम बीच बीच में चलाते रहेंगे, जिससे ये होगा कि चीनी हमारी तले में चिपकेगी नहीं और जल्दी से घुल जाएगी। तो यहाँ पानी में उबाल आने लगा है। अब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे लो, और जो हमने ये मिक्स तैयार किया था मलाई का और कस्टर्ड पाउडर का, वो इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि कस्टर्ड पाउडर के गुठले से बन जाते हैं, तो हमें ख़त्म कर देना है। आपको दिख रहा होगा, लेकिन इसे चलाते रहेंगे, उबालेंगे तो ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। हमारा चीनी और कस्टर्ड का घोल तैयार हो गया है। गैस को बंद कर देंगे। गैस पे दोबारा से कढ़ाई रखी है। अब कढ़ाई में 2 कप डाला है सूजी, ये बारीक वाली सूजी है, और इसे लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए पका लेंगे।
हमें छोड़ना नहीं है, कंटिन्यू चलाते रहेंगे। और गैस की फ्लेम को आप ध्यान रखिएगा, लो टू मीडियम के बीच में रखिएगा, जिससे हमें सूजी का कलर चेंज नहीं करना है, सूजी का जो कच्चापन है वो ख़त्म करना है। हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और आप देखिएगा, मैं इसमें थोड़ा 2-3 चम्मच घी ऐड करूँगी। 1 चम्मच ऐड कर दिया है, इसे मिक्स कर लेते हैं। एक साथ हमें घी नहीं डालना है, हम एक-एक चम्मच करके घी डालेंगे। अब देखो ये घी बिल्कुल ख़त्म हो गया है, इसमें मिक्स हो गया है। तो अब दूसरी चम्मच डाल के इसे दोबारा से मिक्स कर लेंगे। मैं आज बिल्कुल कम घी में ये मिठाई बनाने वाली हूँ, बिल्कुल ही लो। अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसके बगैर भी बना सकते हो। लेकिन मिठाई में अगर थोड़ा सा देसी घी डल जाए तो उसका टेस्ट दोगुना हो जाता है। तो इसलिए यहाँ पे मैं 3 से 4 चम्मच घी डालूँगी। तो ये तीसरी चम्मच घी डाल दिया है और इसे भी हम दोबारा से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सूजी को यहाँ पे मैंने 4 से 5 मिनट के लिए भून लिया है, लेकिन इसका हल्का सा ही कलर चेंज हुआ है। मैंने चौथी चम्मच घी डाल दी है और इसे मिक्स कर लेते हैं। मैंने बिल्कुल 4 चम्मच ही घी डाला है, अगर आप और डालना चाहें तो डाल सकते हो। सूजी है वो बिल्कुल भुन के तैयार है। अब हमने जो चीनी और कस्टर्ड का घोल रखा था वो इसमें डाल देंगे और गैस की फ्लेम को ध्यान रखिएगा, लो रखिएगा, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हमें इसे 5 से 7 मिनट के लिए और पकाना है जब तक ये थिक ना हो जाए। आगे मैं इसमें 1-2 चीज़ और ऐड करूँगी। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे कंटिन्यू चलाते हुए थिक कर लेंगे। अब मैं इसमें एक पिंच फूड कलर डाल रही हूँ। ये येलो फूड कलर है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसे डाल भी सकते हो। अगर आपको पसंद नहीं है तो इसे स्किप भी कर सकते हो। इसके बगैर भी हमारी जो मिठाई है बहुत ही टेस्टी बनेगी। अगर आप इसमें मावा ऐड करना चाहते हो तो आप इस स्टेज पे मावा डाल सकते हो। अगर मावा की जगह आप मिल्क पाउडर भी ऐड करना चाहते हो तो वो डाल सकते हो, लेकिन आज मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से लेके आई हूँ क्योंकि हर किसी के पास मावा और मिल्क पाउडर अवेलेबल नहीं होता है, तो इस वजह से मैं बिल्कुल इसे सिंपल तरीके से और बहुत ही टेस्टी मिठाई बनती है। तो इसमें मैंने आधा चम्मच डाला है इलायची पाउडर, ये भी बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालिए जा, नहीं तो इसे स्किप भी कर सकते हो। आज ये जो मिठाई लेके आई हूँ ये हर कोई बना सकता है, बिल्कुल सबके बजट में होता है तो, और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद आई। यहाँ पे मैं 2 से 3 चम्मच कोकोनट पाउडर मतलब नारियल का बुरादा डाल रही हूँ, ये भी बिल्कुल ऑप्शनल है, इससे थोड़ा मिठाई का टेस्ट और बढ़ जाएगा। ये डाल के इसे 1 मिनट के लिए और मिक्स कर लेते हैं। अगर आपको नारियल का बुरादा पसंद नहीं है तो आप इसमें ड्राई फ्रूट, काजू और बादाम को भी पीस के डाल सकते हो, वो भी ऑप्शनल है। अगर आप कुछ भी नहीं डालोगे, सिर्फ सूजी से ही बनाओगे मेरे तरीके से, तो वो भी मिठाई आपकी बहुत टेस्टी बनेगी। हमारा मिश्रण तैयार सा हो गया है, हम इसे आधा मिनट के लिए और कुक कर लेते हैं। तो उससे पहले मैंने एक थाली में घी लगा के रख दिया था, तो एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखो ये गर्म बहुत है, तो इसकी लोई सी बन रही है, तो ये बिल्कुल परफेक्ट हमारा मिश्रण हो गया है। आप इसी तरीके से बनाइएगा तो आपकी बर्फ़ी बिल्कुल भी हार्ड नहीं होगी। अब जो घी लगाई हमारी जो प्लेट है, मैं उसमें ये मिश्रण सारा निकाल देती हूँ। अगर आप सूजी की भुनाई अच्छे से करोगे लो फ्लेम पे तो इसमें हलवे का भी टेस्ट नहीं आएगा। आप सोच रहे हो सूजी की वो है तो इसमें हलवे का टेस्ट आएगा, बिल्कुल भी नहीं आएगा। आप एक बार मेरे तरीके से ये सूजी की बर्फ़ी बना के खाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। आप रोज़ रोज़ बना के खाओगे। मैं इसे चारों तरफ अच्छे से फैला लेती हूँ। ना तो इसे बनाने में हमें चाशनी बनानी है, ना मावा की ज़रूरत, ना मिल्क पाउडर की ज़रूरत, कुछ भी घर के बेसिक सामान से इतनी टेस्टी और लाजवाब मिठाई बनती है। आप एक बार इसे ट्राई करना। तो यहाँ पे मैंने इसे बिल्कुल चारों तरफ इक्वल फैला लिया है और इसे गार्निश कर रही हूँ पिस्ते से और काजू से। ये भी बिल्कुल ऑप्शनल है, आप बगैर इसके भी इसे सर्व कर सकते हो, बहुत टेस्टी होती है। मिठाई के टेस्ट में कोई फ़र्क आने वाला नहीं है। तो मैं इसे दबा के बर्फ़ी में सेट कर दे रही हूँ, जिससे ये बाहर नहीं निकलेंगे, अच्छे से सेट हो जाएंगे। और 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देती हूँ ठंडा होने के लिए। हमारी ये जो बर्फ़ी है कितनी स्मूथ कट रही है, आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस दीपावली के अवसर पे, आपको बहुत पसंद आएगी। सब आपकी तारीफ़ करेंगे, बच्चों से लेके बड़ों तक सबको बहुत पसंद आने वाली है। तो इसके अब हम पीस कट कर ले रहे हैं। आपको जिस तरह से पीस कट करने हो आप उस तरह से कट कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने पीस कट कर लिए, अंदर से बहुत ही स्मूथ है और बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी बनी है। इसमें हमने ना तो मावा चाशनी कुछ भी यूज नहीं किया है, घर के बेसिक सामान से हमारी लाजवाब मिठाई बनके तैयार हो गई है। मैंने मेरे चैनल पे और भी स्वीट की वीडियो डाल रखी है, उनका लिंक आपको ऊपर आई बटन एंड स्क्रीन में मिल जाएगा, आप उन्हें भी ज़रूर चेक कीजिएगा। बिल्कुल कम घी से, बगैर चाशनी के और बिना गैस जलाए बहुत सारी रेसिपी, बहुत सारी स्वीट की रेसिपी आप डाल रखी हैं, तो आप उन्हें ज़रूर चेक कीजिएगा, आपको वो भी बहुत पसंद आएंगी। काजू रोल मैं मेरे चैनल पे ग्लूटेन फ्री वीडियो भी डालती हूँ, आप उन्हें भी देखिएगा। आजकल बच्चों को बहुत ग्लूटेन से दिक्कत हो रही है, एलर्जी हो रही है, तो उनके लिए आपको बहुत सहायता मिलेगी, आप वो वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। तो देखिए कितनी अच्छी हमारी बर्फ़ी बन के तैयार हुई है, बहुत ही स्मूथ, माउथ वाटरिंग, बहुत ही लाजवाब और घर के बेसिक सामान से बन के तैयार हो जाती है। और ज़्यादा तामझाम भी कुछ नहीं करना, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। आप ये ध्यान रखिएगा, अगर आप मलाई ले रहे हो तो बिल्कुल फ्रेश होनी चाहिए। आप पुरानी मतलब 2-3 दिन की मलाई मत लीजिएगा, आप बिल्कुल फ्रेश मलाई लीजिएगा, तो उसमें घी की भी ज़रूरत नहीं होती है और बहुत अच्छी मिठाई हमारी बनके तैयार होती है, मावे का काम करती है मलाई। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।
आज हम 50 ग्राम पनीर से ऐसी लाजवाब मिठाई बनाएंगे, आप बाज़ार से मिठाई लाना भूल जाएंगे, क्योंकि दिवाली और करवा चौथ आ रहे हैं तो उन पे स्वीट तो बनती है।
मैंने यहाँ पे 50 ग्राम पनीर लिया है। अब इसको कद्दूकस कर लेंगे। मैंने बिल्कुल बारीक वाला कद्दूकस लिया है, तो इसको पनीर को हम कस लेंगे। तो मैंने यहाँ पे सारा पनीर कस लिया है। तो आज हम पनीर की ऐसी लाजवाब मिठाई बनाएंगे जिसे आप देखते ही तुरंत बनाने दौड़ोगे। तो पनीर को साइड में रखा। अब लिया है मिक्सी का जार, उसमें आधा कप चीनी डाला है। आप चीनी की जगह खांड बूरा भी ले सकते हो। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 5 काजू। हम सिर्फ 5 काजू ही डालेंगे, आप ज़्यादा डालना चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हो। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधा चम्मच इलायची का पाउडर। आपके पास इलायची का पाउडर नहीं है तो आप साबुत 2 इलायची भी डाल सकते हो। अब मैं यहाँ पे डालूँगी 1 पिंच येलो फूड कलर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें मिठाई में तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और आप इसमें पिस्ता भी डालना चाहें तो पिस्ता भी डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हो। अब इसे हम बारीक पीस लेंगे।
हमको इसका बिल्कुल बारीक पाउडर बनाना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने बिल्कुल बारीक पाउडर बना लिया है। अब एक बाउल लेंगे, इसमें जो हमने चीनी का पाउडर बनाया है वो डाल देंगे। अब हम बाउल को साइड में रखेंगे और दोबारा से सेम मिक्सी का जार ले लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे 1 कप नारियल का बुरादा। इसे डिस्केट नारियल भी बोलते हैं। ये आपको ग्रोसरी की दुकान पे इजीली मिल जाएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप नारियल को कद्दूकस करके भी ले सकते हो, जो गिरी आती है। यहाँ पे मैंने आधा कप मिल्क पाउडर डाला है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसके बगैर भी मिठाई बना सकते हो। अब इसको भी हम बारीक पीस लेंगे। हमने इसको बारीक पीस लिया है और जो हमने चीनी डाली थी उसी बाउल में ये पाउडर भी डाल देंगे। आज हम बना रहे हैं पनीर काजू रोल, जो बाज़ार में 1000 से 1200 रुपये किलो मिलते हैं और घर पे इसे इजीली बना सकते हो। बाउल में जो मिश्रण था उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमने जो पनीर घस के रखा था वो भी इसमें डाल देंगे। अब यहाँ पे लिया है 2 से 3 चम्मच दूध, जो ज़रूरत के अनुसार डाल देंगे। पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं पनीर को इसमें। आज हम बिना मावा, बिना चाशनी, बिना घी के बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही टेस्टी मिठाई बना रहे हैं। अब मैं इसमें 1 चम्मच दूध डालूंगी और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें दूध ज़रूरत के अनुसार डालना है, एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालना। मैंने दूसरा चम्मच दूध डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मेरा इसमें पूरा 3 चम्मच दूध लगा है। आप एक साथ अगर दूध डाल दोगे तो ये बिल्कुल लिक्विड जैसा हो जाएगा। आप ज़रूरत के अनुसार दूध डालते जाइएगा और इसे अच्छे से मिक्स करते जाइएगा। तो यहाँ पे मैंने 3 चम्मच दूध डाल के इसे डो की फॉर्म में कर लिया है।
अब मैंने इसको सेट करने के लिए यहाँ एक टिप्पन लिया है, आप ट्रे भी ले सकते हो, किसी में भी इसको सेट कर सकते हो। मैंने इसे बिल्कुल इक्वल कर लिया है। अब इसको गार्निश करने के लिए मैंने यहाँ पे पिस्ता लिया है। आप काजू बादाम जो भी ड्राई फ्रूट पसंद करते हो उससे आप इसे सजा सकते हो। अब मैं एक चम्मच से इसको इसमें सेट कर देती हूँ, अच्छे से फिक्स हो जाएंगे। आप इसे फ्रिज में रख के 5 मिनट के लिए सेट भी कर सकते हो, नहीं बाहर रूम टेम्परेचर पे इसे 1 घंटे के लिए छोड़ सकते हो। मैंने इसे 5 मिनट फ्रिज में सेट कर लिया है। तो देखिए कितनी स्मूथली हमारी बर्फ़ी है ये कट हो रही है। और आप इसे बिना गैस चलाए 5 मिनट भी नहीं लगेंगे, झटपट से बना के तैयार कर सकते हो। यकीन मानिए एक बार आप इस तरह से बर्फ़ी बना के खा लोगे तो बाज़ार से बर्फ़ी लाना भूल जाओगे। इतनी टेस्टी और लाजवाब मिठाई बनती है और वो भी घर पे बिल्कुल शुद्ध तरीके से। आप इसे बर्फ़ी, पेड़ा किसी भी शेप में कट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने इसे बर्फ़ी की शेप में कट कर लिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। राधे राधे।
बनाएंगे मावा कचौरी। मावा कचौरी बहुत ही टेस्टी होती है, यम्मी भी होती है। तो सबसे पहले हम बनाना शुरू करते हैं। हमने यहाँ पे एक पतीला लिया है और इसमें 3 कप चीनी डाली है। हमने पहला कप डाल दिया, दूसरा भी डाल दिया और ये तीसरा भी डाल दिया। अब हम इसमें डालेंगे 2 कप पानी।
पानी डालने के बाद अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। अगर आपकी चीनी गंदी है या फिर उसमें गंदगी है तो आप ये स्टेप करें। इसमें करना ये है कि आप इसमें 1 चम्मच दूध डाल दें, जिससे आपकी जो सारी गंदगी है वो ऊपर आ जाएगी। और हमारी जो गंदगी है ऊपर आ गई है। अब हम इसे एक चम्मच की सहायता से कटोरी में निकाल लेंगे। और हाँ, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और ऐसी मोर इंटरेस्टिंग वीडियोस के बेल आइकॉन को भी प्रेस करें। ये देखिए, हमने चम्मच की सहायता से सारी गंदगी निकाल ली थी और देखिए चीनी में कितनी गंदगी थी वो सारी बाहर आ गई है। अब हम इसमें डालेंगे 15 से 20 केसर के धागे और डालेंगे 1/4 चम्मच इलायची पाउडर और इसे अच्छे से मिला लेंगे। हमें एक तार से कम बनने वाली चाशनी चाहिए, हमें ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं चाहिए। और ये देखिए हमारी चाशनी तैयार है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। नेक्स्ट प्रोसेस में हमने यहाँ पे एक बड़ा बाउल लिया है और इसमें डालिए 1 कप मैदा। और अब हम लेंगे 1 या 2 चम्मच घी, आप बटर ले सकते हैं। घी का मोयन डालने से कचौरी खस्ता बनती हैं। अब हम इसे मसल मसल कर मैदा में अच्छे से मिला लेंगे। हमने मोयन को अच्छे से मिला लिया है। आटे की ऐसी मुट्ठी बननी चाहिए, तभी हमारा मोयन परफेक्ट है। अगर आपकी ऐसी नहीं बन रही है तो आप घी थोड़ा और डाल लें और अच्छे से मिला लें। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और पूरी जैसा थोड़ा सा सख्त डो बना लेंगे। पानी को एक साथ नहीं डालना है, नहीं तो आटा पतला हो जाएगा। अब इसे 1-2 मिनट मसल मसल कर चिकना कर लेंगे और इसे 10 मिनट रेस्ट पर रख देंगे। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब हम कुछ ड्राई फ्रूट्स लेंगे। ये जायफल है, जायफल को कसकर 1 चम्मच पाउडर बना लिया है। 1/4 कप कटे हुए काजू और बादाम लिए हैं। ये 2 बड़ी इलायची के दाने हैं। अब हम मसाला तैयार कर लेते हैं। एक फ्राई पैन लेंगे, उसमें 2 चम्मच घी की डाल लेंगे। अब हम इसमें 1 कप मावा डालेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। मावा को लगातार चलाते हुए अच्छे से भूनना है। ये हमारा होममेड मावा है। ये हम कचौड़ी के अंदर की फिलिंग तैयार कर रहे हैं। ये कचौरी राजस्थान जोधपुर की फेमस कचौरी है। कचौरी 2 प्रकार की होती है, एक मसाला कचौरी होती है, एक मावा कचौरी होती है। आज हम बना रहे हैं मावा कचौरी। मावा हमारा भुन गया है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। 1/4 कप बारीक कटे हुए काजू बादाम, 1/4 कप नारियल का बुरादा, 1 चम्मच जायफल का पाउडर, आधा चम्मच बड़ी इलायची के दाने, हाफ चम्मच छोटी इलायची का पाउडर। सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाकर 1-2 मिनट के लिए भून लेंगे। अब मसाला भुन गया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम इसे 5 मिनट के लिए ठंडा कर लेते हैं, जिससे होता है कि हम जो चीनी डालेंगे वो पिघलेगी नहीं। अब हम इसमें 2 चम्मच पिसी हुई चीनी डालेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। मीठा आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अब मसाला तैयार है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब आटे को देख लेते हैं। 1 चम्मच घी या ऑयल लेकर आटे को मसल मसल कर चिकना कर लेते हैं। हमारा डो मसल मसल कर चिकना हो गया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। आटे की लोइयाँ बना ली हैं और अब हम एक लोई उठाएंगे और चकला लेंगे और उसके ऊपर रखेंगे और इसको पूरी के शेप में बेल लेंगे। इसको हमें मोटा ही रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है, नहीं तो ये तलते टाइम फट जाएगा। हमने इसको बेल लिया है। अब इसमें मसाला डाल लेते हैं। मैंने इसमें 2 चम्मच मसाला डाला है। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें मसाला डाल सकते हैं। अब इसको फोल्ड करके कचौरी की शेप दे देते हैं। अगर आप इसमें ज़्यादा मसाला डालेंगे तो वो तलते टाइम फट जाएगा। मैंने इसको फोल्ड कर लिया है और ऊपर का एक्स्ट्रा आटा हटा दिया है। इसको कचौरी का शेप दे दिया है और इसी तरह से सारी कचौरियाँ तैयार कर लेंगे। सारी कचौरियाँ तैयार कर ली हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब कचौरियाँ फ्राई करने के लिए एक कढ़ाई में घी लिया है। आप तेल में भी फ्राई कर सकते हैं। मैंने इसमें कचौरियाँ डाल दी हैं और गैस की फ्लेम को लो ही रखा है। गैस की फ्लेम को लो ही रखना है, जिससे कचौरियाँ अंदर तक अच्छे से सिक जाएंगी। कचौरियाँ सिकना स्टार्ट हो गई हैं, जो हल्की होकर ऊपर आने लगी। इनको अलट पलट करके अच्छे से सेक लेते हैं। कचौरियाँ सिक कर तैयार हो गई हैं और इनका कलर भी चेंज हो गया है। अब कचौरियाँ सिक कर तैयार हो गई हैं। अब हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। इसी तरह से सारी कचौरियाँ फ्राई कर लेंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब एक कचौरी लेंगे और उसमें होल करेंगे और उसमें चाशनी भर देंगे। चाशनी भरने के बाद इसको डेकोरेटिव करने के लिए इस पर कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे, कुछ केसर के धागे डाल देंगे एंड सम फ्लावर, गुलाब की कुछ पंखुड़ियाँ डाल देंगे। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी और आप भी राजस्थान जोधपुर से हैं और आपको भी मावा कचौरी पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को दें एक लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमें कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.